तो hello my dear friend, welcome back to our new YouTube video. आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि IV injection कैसे लगाते हैं। हम IV injection को कैसे लगा सकते हैं, IV injection लगाने के लिए क्या-क्या चाहिए, क्या-क्या सावधानियां होती हैं, हम इस वीडियो में पूरी डिटेल को देखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हम बात करते हैं IV injection लगाने पर। IV injection लगाने के लिए सबसे पहले आपके पास एक ग्लव्स होना चाहिए। अगर ग्लव्स ना हो तो अपने हाथों को अच्छे से डिटॉल लिक्विड या डिटॉल साबुन के साथ अच्छे से एकदम धो लें। फिर इसके बाद आपको चाहिए injection, जो आप injection lagana चाहते हैं, चाहे वो एंटीबायोटिक हो, पेन किलर हो, कोई सा भी। हम यहाँ पर मोनोसेफ injection एंटीबायोटिक लगा रहे हैं, सेफ्ट्रियाक्सोन। तो सबसे पहले हम injection लेंगे। Injection के बाद हमको डिस्पोजल चाहिए। डिस्पोजल के बाद spirit, cotton,
ऐसे जख्मा के लिए।
needle, turning kit, इतनी सारी चीज़ें तैयार करने के बाद अब आगे हम पेशेंट को injection लगाएंगे। तो चलिए देखते हैं पेशेंट को injection लगाने के क्या-क्या प्रोसीजर होते हैं। तो आइए हम आगे वीडियो में inje-, injection lagana सीखते हैं। इतनी सारी तैयारियां करने के बाद आपको injection को घोल लेना है तथा घोलने के बाद डिस्पोजल में ले लेना है। जैसा कि आप सामने देख सकते हैं, हम घुले हुए injection को injection यानी सॉरी डिस्पोजल में ले रहे हैं। इसी तरह से आपको भी वायल injection से डिस्पोजल में लिक्विड को ले लेना है घोलने के बाद। अब इसके बाद आपको सबसे पहले स्प्रिट और कॉटन लेना होगा। कॉटन और स्प्रिट का एक स्लैब तैयार कर लेना होगा। जैसा कि आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं, कॉटन और स्प्रिट से आप एक स्लैब तैयार कर लीजिए, जिसे कि आप जहां पर injection लगाने वाले हैं, इंजेक्ट करने वाले हैं, वहां के माइक्रो ऑर्गेनिज्म को हटा सकें ताकि कोई इन्फेक्शन ना फैले। अब injection के अब आपके सामने हम टर्निंग किट को दिखाते हैं। इसमें टर्निंग किट का भी एक बहुत बड़ा रोल है। जैसा कि देख सकते हैं, हमारे पास एक छोटा सा रेड कलर का टर्निंग किट है। आपको सबसे पहले इसे हाथ पर टाइट बांध देना है। जैसे कि आप देख सकते हैं, ठीक इसी प्रकार से टर्निंग किट को बांधना है। जैसा कि देख सकते हैं, पेशेंट को यहाँ पर injection लगाया जा रहा है। ग्लव्स नहीं है, लेकिन हाथ को प्रॉपरली अच्छी तरह से डिटॉल से साफ कर, साफ कर लिया गया है। इसके बाद टर्निंग किट बांधने के बाद आपको मुट्ठा बंद कराना होगा। मुट्ठा बंद कराने के बाद आप देख सकते हैं आपके सामने वेंस अच्छी सी नज़र आएंगी।
इसके बाद injection जो हमारा है उसमें से एयर को बाहर निकाल देना है, देखना है उसमें एयर ना हो। एयर बाहर निकालने के बाद अच्छे से कॉटन स्लैब्स को लेकर जहाँ पर हमें इंजेक्ट करना है उसको अच्छे से क्लीन कर लेना है। जैसा कि आप सामने देख सकते हैं, इस तरह अच्छे से उसको क्लीन कर लें, जैसे कि वहाँ पर जो भी एंटी माइक्रोबियल हों, मतलब जो माइक्रोबियल हों वो ख़त्म हो जाए। इसके बाद आपको इंजेक्ट कर देना है धीरे से, और इंजेक्ट करने के बाद आपको टर्निंग किट जो है, टर्निंग किट को निकाल लेना है, यानी ढीला कर लेना है, जिससे कि injection हमारा आगे अच्छे से लग पाए। Injection इंजेक्ट करने के बाद आपको सिंपली injection को पीछे पुश करना है। यदि उसमें ब्लड आ जा रहा है तो यानी कि आपका injection वेन में सही लगा है। इसके बाद टर्निंग किट को ढीला कर लें। अब इसके बाद injection को धीरे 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 पुश करें, प्रेशर से नहीं, ध्यान दें, injection धीरे धीरे आराम से IV लगाया जाता है।
होनी चाहिए। और हाँ, वो मेडिसिन मुझे लाके दो जो मैंने पहले लिखी थी।
जैसा कि आप देख सकते हैं 5 एम एल के injection में हमने कितने समय लिया है। अगर इसे से स्लो आप लगा सकते हैं या मतलब इससे स्लो लगाना ही होता है, कोशिश करें कि और स्लो लगाएं जिससे कि आपके सामने वाले पेशेंट को कोई दिक्कत ना हो। अन्यथा फास्ट लगाने से पेशेंट के वेन में या हाथ में बहुत ज़्यादा दर्द हो सकता है। और हाँ, बा एक बात ध्यान दें कि पेशेंट को जब भी injection लगाएं तो उन्हें बेड पर अच्छे से लेटाकर तभी injection लगाएं, ताकि कभी-कभी IV injection देने पर किसी पेशेंट को वोमिटिंग आ सकता है। इसलिए पेशेंट को अगर आप लेटा कर लगाएंगे तो जल्दी नहीं आने की संभावना होती है। इसलिए कोशिश करें कि जब भी पेशेंट को injection लगाएं तो उन्हें बेड पर लेटा कर injection लगाएं। Injection लगाने के बाद कॉटन स्लैब्स को नीडल के ऊपर जहां पर इंजेक्ट किया है वहां पर रखना है। रखने के बाद वहां से टर्निंग किट को हटा लीजिए। आपका injection लग चुका है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। इसी तरह की वीडियो बनाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, जिसमें हम आपको हॉस्पिटल मेडिकल से रिलेटेड अच्छी अच्छी वीडियो लाते रहेंगे, जो कि आपको आगे बहुत काम देंगे।